तो गाइस समय कम और काम ज्यादा तुनके थोड़ा सा डिफिकेट लग रहा हूँ लेकिन आपके इस परिशानी को हल करने के लिए मेरे पास एक उपाया है उपाया मीन्स एक लैप टॉप है जो आपके हर काम को असानी से हल कर सकता है आप इसे खरीच सकते हो आपके हर काम को तो चालू करते हैं इसी के साथ तो हमारे चौते नमर पर आता है डेल इंस्पीरेंट 5409 तो बेसिकली यह आई पाइफ 11 जेलेशन के प्रोसेसर के साथ आता है 8GB कर रहा है में 512GB का SSD है और 8GB कर रहा है में 14 इंच का मॉडल है Intel Iris XC Graphics है इंच इंटिगरेटेड और 6 गंटे की बैटरी लाइब है बट जो इसका क्रिमिश कलर का लूक है जो डिजाइन है इसमें ज्यादा येर फ्लो है उसकी हिसाब से मैंने इसे चौते नमर पर रखा है ताकि आपका वर्कलोड कम हूँ काम करने में तेजी आए प्रोसेसर ठंडर है इस हिसाब से चौते नमर पर डिजब करता है और इसकी जो कीमत है वह 16,440 रुपए है अब बढ़ता है हमारे तीसे नमर पर तीसे नमर पर एसूस वीवो बूक अल्टरा 15 तो ये बेसिकली आपको 15 इंच के मॉडल के साथ मिले और आइफाइब 11 जेनरेशन का प्रोसेसर 8 जीवी का रहा हम है इसमें स्टोरेज की थोड़ी बढ़तरी की गई है दोसो चापन जीवी का एसेजडी और वन टीवी का हार्डिक्स लगा है और इस टार ब्लेक के साथ आता है जो आपके हर लुक को बैतर बनाता है और श्य घ अब बढ़ते हैं दूसरे नमबर पर हमारा एसर एसपायर 5 बेसिकली यह 15 इंच 15 इंच का मोडल है और आफाइब 11 जेनरेशन का प्रोसेसर के साथ आता है 8 जीवी कर रहा हम है 512 जीवी का एसेजडी है और यह न्यू मीडिया के तरफ से आने वाल मेक्स 350 का ग्राफिक्स का लगा है इसमें और इस्टीम ब्लू है फिंगर प्रेंट स्कैनर है और आट से दस गंटी की बैटरी लाइफ है और जिसकी कीमत है वो 69,990 रुपए है तो देखा जाए प्राइस के पॉइंट आव व्यू से तो यह बहुत अच्छा है इसके हिसाफ से प्राइस के हिसाफ से अब बढ़ था हमारे पहले नमबर पर हो तो पहले नमबर पर हमारा लेनोवा आइडिया पैट स्लिम नाम से पता चलते की पतला है तो कैरी करने में तोड़ा असान होगा और देखने में भी थोड़ा बैस्ट होगा बाकी अधर लेप्टॉप से तो यह आइपाइप के 11 ज सब्सक्राइब में आता है और अलुमीनियम सफेस है बैटरी इस की आठ गंटे की है और आपको एक व्याइप के मिल जाता है तो बेसिकली इसका जो प्राइस है संतावा नगर 990 रुपैर इसके हिसाब से हर लेप्टॉप को यह मात दे देता है इस प्राइस पॉंट पे इ इस वीडियो और आपके हिसाब से कौन सा पहले नंबर पर होना चाहिए कि क्या लगता आपको प्लिस कमेंट और कमेंट शेक्शन नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और मिलते आगले वीडियों तब तक के लिए बाए